जय हिंद, वंदे मातरम। आप सभी का स्वागत है Success World MCQ चैनल पर। तो फ्रेंड, जैसे कि हम लोगों ने बिहार पुलिस और बिहार दरोगा की नई भर्ती के लिए one liner static GK class को स्टार्ट किया था, जो कि आपको डेली सुबह सात बजे मिलते हैं। तो आप लोग इस क्लास को डेली अटेंड करें, मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस कराए जाते हैं, इसलिए आप लोग डेली क्लास को अटेंड कीजिए और आप लोग अभी से तैयारी में लग जाइए। तो चलिए इसी के साथ आज के सेशन को स्टार्ट करते हैं। तो फ्रेंड, जैसे कि हम लोगों ने पार्ट वन में 35 प्रश्न को कवर किया था, आज आपका प्रश्न संख्या 36 से चलेगा और जैसे ही टोटल आपके 500 प्रश्न पूरे हो जाते हैं, इसका पीडीएफ आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में टेलीग्राम चैनल का लिंक है, ज्वाइन कर लीजिए, वहां पर बिल्कुल फ्री में मिल जाएगा। तो देखिए प्रश्न है, हवा में ध्वनि का वेग कितना होता है? तो देखिए हवा में ध्वनि का वेग जो है ये 332 मीटर प्रति सेकंड होता है, ध्यान रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन, विद्युत प्रतिरोध मापा जाता है। तो देखिए विद्युत प्रतिरोध को ओम में मापा जाता है। वायु की चाल को मापने के लिए प्रयोग किया जाता है, तो इसमें एनीमोमीटर का प्रयोग किया जाता है वायु की चाल को मापने में। सार्वत्रिक गुरुत्वाकर्षण नियम का प्रतिपादन किसने किया था? तो ये किया था न्यूटन ने। छोटी जी का मान भी पूछा जाता है, तो 9.8 मीटर प्रति सेकंड स्क्वायर ये छोटी जी का मान होता है, इसको ध्यान रखें। द्रव्यमान और ऊर्जा के बीच संबंध स्थापित किसने किया था? तो ये आइंस्टीन ने किया था। भौतिक राशि चुंबकीय प्रेरण का मात्रक क्या होता है? तो याद रखिए ये टेस्ला होता है। रॉकेट के कार्य सिद्धांत क्या है? तो देखिए रॉकेट जो है ये संवेग का संरक्षण के सिद्धांत पर कार्य करता है। पायरोमीटर का उपयोग किया जाता है, तो देखिए पायरोमीटर का उपयोग उच्च ताप को मापने में किया जाता है। न्यूटन के प्रथम गति नियम के द्वारा प्राप्त होता है, तो देखिए न्यूटन के प्रथम गति नियम के द्वारा जड़त्व का नियम प्राप्त होता है। न्यूटन ने गति के तीन नियम दिए थे। हैजा कैसा रोग है? तो देखिए हैजा जो है ये एक जल जनित रोग है। दूध को दही में स्कंदित करने वाला एंजाइम कौन सा है? तो देखिए ये रेनिन एंजाइम है, ध्यान रखना है। और दूध की शुद्धता किस मीटर से मापी जाती है? तो लैक्टोमीटर से मापी जाती है।
मानव शरीर का सबसे बड़ा अंग कौन सा है? देखिए यहाँ पे अंग नहीं होगा, ग्रंथि कर लेंगे, टाइपिंग एरर है। तो मानव शरीर का सबसे बड़ा ग्रंथि जो है ये यकृत ग्रंथि है और मानव शरीर की दूसरी सबसे बड़ी ग्रंथि पूछे तो ये अग्नाशय ग्रंथि है, ध्यान रखना है। और मानव शरीर का सबसे बड़े अंग, सबसे बड़ा अंग पूछे तो त्वचा है, सभी बातों को ध्यान रखना है। पित्त का स्रोत कहाँ से होता है? तो इसका स्रोत यकृत से होता है। वयस्क मानव के मस्तिष्क का औसत वजन लगभग कितना होता है? तो ये औसत लगभग 1400 ग्राम का होता है। मलेरिया रोग पैदा होने का कारण क्या है? तो ये प्रोटोजोआ है, प्रोटोजोआ के कारण मलेरिया होता है, ध्यान रखना है। शरीर का वह अंग जिससे पानी, वसा तथा विभिन्न अपचय अपशिष्ट उत्सर्जित होते रहते हैं वह कौन सा अंग है? तो ये वृक्क है। कशेरुकी जिसमें कंकाल पूर्णतः अस्थिल होता है ये क्या है? सरीसृप में, याद रखना है, सरीसृप में कंकाल पूर्णतः अस्थिल होता है। जूट के रेशे पौधे के किस भाग से प्राप्त किए जाते हैं? तो ये तना से प्राप्त किए जाते हैं। ये प्रश्न आप लोगों के लिए वीवीआई है, इसको ध्यान रखें। विटामिन डी की कमी से होने वाला रोग रिकेट्स है, याद रखना है, विटामिन डी की कमी से रिकेट्स होता है। और इसमें कौन सा अंग प्रभावित होता है? तो इसमें अस्थि प्रभावित होता है। विटामिन डी का रासायनिक नाम क्या होता है? कैल्सीफेरॉल। बॉक्साइट से किस धातु की प्राप्ति होती है? तो देखिए बॉक्साइट से एल्युमिनियम की प्राप्ति होती है, यानी कि एल्युमिनियम का अयस्क जो है ये बॉक्साइट है। प्राकृतिक रबर किसका बहुलक है? तो देखिए प्राकृतिक रबर जो है ये आइसोप्रीन का बहुलक है। मोस्ट इंपॉर्टेंट प्रश्न आपके एग्जाम के लिए, इसको ध्यान रखें। धातु की क्रिस्टल संरचना का अध्ययन किस तकनीक द्वारा होता है? तो एक्सरे के द्वारा होता है, याद रखना है। एक्सरे का खोज किसने किया था? रॉन्टजन ने किया था। आप लोग कमेंट करके बताएंगे कि गामा किरण की खोज किसने की थी। देखते हैं कितने बच्चे आंसर कर पाते हैं। यूरिया खाद से पौधों को कौन सा तत्व मिलता है? तो यूरिया खाद से पौधों को नाइट्रोजन मिलता है। और आप लोग ये भी कमेंट करके बताएंगे कि हमारे शरीर के किस भाग में यूरिया का निर्माण होता है। सीसा और टीन का मिश्रण क्या होता है? तो देखिए सीसा और टीन के मिश्रण से सोल्डर बनता है, ध्यान रखना है। आपसे पूछा जाता है पीतल किसका मिश्र धातु है? तो ये तांबा, याद रखना है, पीतल जो है ये तांबा और जिंक का मिश्रण है, याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन, संचायक बैटरी में प्रयुक्त होता है? तो देखिए संचायक बैटरी में लेड का प्रयोग होता है। और बैटरी में कौन सा अम्ल पाया जाता है? तो याद रखना है H two S O four, यानी कि बैटरी में सल्फ्यूरिक अम्ल पाया जाता है।
नाभिकीय रिएक्टर में ईंधन का काम कौन करता है? तो इसमें यूरेनियम काम करता है ईंधन के रूप में, याद रखना है नाभिकीय रिएक्टर में। नौसादर का सूत्र क्या होता है? तो N H four C L ये नौसादर का सूत्र है। जर्मेनियम क्रिस्टल में आबंध होते हैं, तो जर्मेनियम क्रिस्टल में सहसंयोजी आबंध होते हैं। किसी रेडियो सक्रिय वस्तु से उत्सर्जित अल्फा किरणें हैं, तो देखिए किसी रेडियो सक्रिय से सक्रिय वस्तु से उत्सर्जित अल्फा किरणें जो है ये हीलियम नाभिक है। लाफिंग गैस का रासायनिक नाम क्या है? तो देखिए लाफिंग गैस का रासायनिक नाम नाइट्रस ऑक्साइड है, सूत्र एन टू ओ होता है। डोलोमाइट किसका अयस्क है? ये भी प्रश्न आप लोगों के लिए इंपॉर्टेंट है, पूछा गया है। तो डोलोमाइट जो है ये मैग्नीशियम का अयस्क है। विकिरण चिकित्सा में प्रयुक्त नोबेल गैस कौन सा है? तो विकिरण चिकित्सा में रेडॉन नोबेल गैस का प्रयोग किया जाता है। और देखिए अगर आप लोगों को सेशन थोड़ा भी पसंद आता है तो सभी लोग सेशन को लाइक करें, सेशन को शेयर करें, ताकि आपको एग्जाम तक ऐसे ही डेली वीडियो मिलते रहे। सेब में किस पोषक तत्व की अधिकता होती है? तो आयरन की अधिकता होती है, याद रखना है। आयरन रक्त में भी पाया जाता है। रक्त का पीएच मान कितना होता है? 7.4 होता है। सिरका जिसको विनेगर भी बोला जाता है, इसका वाणिज्यिक नाम क्या है? तो इसका नाम है एसिटिक अम्ल। लास्ट क्वेश्चन, ग्लाइकोल का स्वाद कैसा होता है? तो देखिए ग्लाइकोल का स्वाद जो है ये मीठा होता है। तो फ्रेंड्स आज के सेशन में भी हम लोगों ने 35 most important one liner static GK को कवर किया। तो आज के लिए इतना ही, तब तक के लिए जय हिंद।